Hello dear students, today we are going to discuss one of the important article that is rotational EMF from chapter Electromagnetic Induction. पहला केस्, आम इसमें लेते हैं. 2rotational EMF का मतलब क्या होता है? पहले मैं आहिders समझा दता हूँ. फिर हं पहला केस् में नेगी इसमें. जासिनल EMF में क्या होता है? कि सपोज आपके पास एक rod है. कोई conducting rod है, कोई conducting, केक्ड़ाध के संवाया हो. और वो जो Rod है, पहला केसम ले रहे हैं कि जब वो Rod कैसी है, conductor कैसा है? स्ट्रेट कंड़क्टर है, और ये स्ट्रेट कंड़क्टर कुछ इस तरीके से, Magnetic field कहा जाली है, inside, Magnetic field में कुछ इस तरीके से Rotate कर रहा है, कुछ ऐसे, कुछ इस तरीके से मैगनेटिक फील्ड में एक स्ट्रेट कंड़क्टर रोटेट कर रहा है और एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से कुछ ऐसे रोटेट कर रहा है ऐसे ठीक है एंटी क्लॉक्वाइस पैशन में कुछ इस सरीखे से रोटेेट कर रहा है और इस कंड़ेक्टर की लेंथ है और f up है ज्ति फ्रबृटंहिक है और यह कुछ ऐसे कोरा है और मैगनेटिक फिल्डी में इंसाइड नी घंटर हम क्या करते हैं टेलिवेशन करने के लिए सबसे पहले इसमें हम एक small element लेते हैं आपको याद होगा हमने last class में last lecture में हमने पढ़ा था emotional EMF के बारे में जिसका अंसर आता था B magnetic field L length और V B L V, emotional EMF का अंसर आता था तो आपको अच्छे से पता है आप 11th class में एक relation पढ़ते हैं the relation between linear velocity and angular velocity और relation होता है V is equals to R omega तो हम क्या करते हैं पहले इसमें small element लेते हैं taking a very small element AB of length DX यह जो element है इसकी length कितनी है यह हमने लिए DX यह element की length हमने ले ली कितनी DX अब यह जो DX element है यह यह P किनारे से क्योंकि rod इसके about यह जो conductor है इस P point के about revolve कर रहा है तो इधर से इसकी दूरी लेली हमने X इस end से इस element की दूरी लेली X तो हम देखते हैं इस element की linear velocity कितनी लेली हमने V क्योंकि हमारे पास एक relation होता है V is equals to R omega तो इस element की linear velocity कितनी होगी V is equals to R यानि कि X जिस point के about रोटेट करता है वहां से उसकी दूरी X into omega तो V is equals to R omega तो इस small element में कितना small induced EMF develop हुआ होगा देखो क्योंकि आपने last class में पढ़ा था कि जब भी कोई conductor एक magnetic field में move करता है तो वहां पर induced EMF आता है तो इसके motion की वजए से इसके motion की वजए से यहां पर induced EMF कितना आ रहा है small EMF induced in this element is minus V BDX यह minus का sign इसलिए आता है क्योंकि V जब आप omega cross V करते हो तो इनकी direction DX से opposite होती है जब आप हम क्या करते हैं अगर हम omega और V का cross product करते हैं तो हमारी जो DX की direction के opposite आता है तो इसके negative sign लिया जाता है बाती आपको और clear होता जाएगा भी आगया आगे on integrating यह small induced EMF developed हुआ किसमें इस element में यह जो element है इसमें induced EMF कितना double up हुआ इतना अब अगर मैं इसको integrate कर दूँ over the length 0 to L तो मुझे मेरे पास पूरा answer आ जाता है तो हम क्या करते हैं इसको integrate करते हैं बी वी डी integration होता है X square by 2 और फिर limit रख देते हैं तो यह जाता है माइनस हाफ B omega L square माइनस हाफ B omega L square लेकिन यह तो को negative sign तो सिर्फ यह बता रहा है negative sign यह बता रहा है कि Q का potential potential at Q is less than potential at P negative science बता रहा है कि P पे potential जागा होगा और Q पे potential कम होगा यह हम निकाल कैसे सकते हैं तो अगेन मैं यह वला रूल आपको बताया था मैंने आपको last lecture में F B V force magnetic field और velocity positively charged particle तो जब यह rod ऐसे move कर रही है force magnetic field velocity को velocity को उपर की तरफ कर दिया इधर magnetic field अंदर की तरफ कर दी और velocity तो positively charged particle यहां रन कर रहे हैं यहां भाग रहे हैं तो यहां पर positive potential आ जाता है यहां पर negative potential तो हम rotating rod को भी एक cell की तरह दिखा सकते हैं तो और इसका EMF कितना होगा इस cell का half B omega L square आप वह आप से पूछे कौन सा higher potential पर है कौन सा end higher पर है कौन सा end lower पर है then you can use this method this is force on a positively charged particle this is magnetic field direction and this finger points in the direction of velocity of the rod तो यह ऐसे देखो velocity इदर magnetic field इदर तो positively charged particle इदर रन कर दें तो आपके पास induced EMF जो आता है उसकी उसका magnitude कितना हो जाता है उसका magnitude हो जाता है आपके पास half B omega L square तो यह rotational EMF था देखो अगर rod ऐसे चल रही है magnetic field तो भी EMF है induced EMF BLV आमने last topic यही करा था अगर rod ऐसे rotate करती है तो भी induced EMF आएगा लेकिन magnetic field होनी चाहिए वहां पर और वह कितना आता है half omega half B omega L square तो यह तो होता है straight conductor की बात ठीक है case 1 हमने लिया straight conductor का दूसरा case हम लेते हैं कि अगर हमारे पास जो conductor straight ना होके अब हमारे पास अगर rotating disc हो जाए disc disc का मतलब हो गया आपके पास कोई conducting plate है और वो plate ऐसे rotate कर रही है ऐसे ऐसे magnetic field अंदर जा रही है plate ऐसे rotate कर रही है तो हम कहते हैं in this case electrons inside the disc जो disc क्योंकि conducting है तो इसके अंदर electrons होंगे और क्योंकि move कर रही है देखो rotate कर रही है disc ऐसे C के about ऐसे rotate कर रही है तो आप कहोगे the disc experience force जो electron के अंदर जो electron जो डिस्क के अंदर होंगे वो force experience करेंगे away from the center center से अवे भागेंगे center से अवे भाग रहे होंगे तो center required positive potential with respect to circumference circumference पर negative potential आ जाता है और center पर कैसा potential आ जाता है positive तो जिसकी वजह से induzium upset होता है और answer आपका यहीं से आ जाता है यह result आप directly ध्यान रखें आपको helpful होगा half b omega r square अगर disc rotate करती है तो ठीक है third case हम लेते हैं जो third case है इसका third case हम लेते हैं कि अगर हमारे पास कोई arbitrary shape का conductor हो और वो rotate कर रहा है तो arbitrary shape का conductor कैसे दिखो यह मैंने एक conductor ले लिया जहां मेरा marker चल रहा है यह conductor है O से लेके और S E length का A का और rotate कैसे कर रहा है ऐसे ऐसे रोटेट करता है magnetic field कहां है inside है ठीक है मैं यहां पे भी आपको direct result बता रहा हूं इसका derivation आप के लिए जरूरी नहीं है आप directly concept ध्यान रखें जिससे कि अगर कभी arbitrary shape का कोई question आजाए तो आप motionally MF में जैसे करा था वैसे ही यहां पे भी कर सकते हैं तो हम क्या करते हैं कि सबसे पहले इस conductor की जो direct length होती है जैसे आप displacement लेते हैं उस जहां से start हो रहा है और जहां तक जा रहा है वहां तक की length कुल निकाल लिया जाता है या फिर वह आपको देगा जरूर ठीक है तो आप उससे कैसे निकाल सकते हैं कि suppose यह rotate कर रहा है और यह इसकी length L है ऐसे length projected length जो है इसकी L है तो L यहां पर कॉंसिलेंट ली जाएगी L ना कि यह वाली ठीक है तो answer आजाएगा आपके पास half B omega अगर आपको end पूछे की constant जो है positive है constant negative है तो आप again यह वाला rule लगा सकते हैं ठीक है suppose आपके पास एक मैं कहता हूं कि आपको एक यह दे दिया इसमें एक सेमी सर्कूलर डिस्क सेमी सर्कूलर वायर दे दी और इसके about इस पॉइंट के about यह जो है rotate कर रही है ऐसे एसे rotate कर रही है यानि कि कुछ ऐसे और इसका radius r दे देता है वो radius r दे देता है तो अब आप इस case में क्या formula लगा देते हैं तो आप कह देते हो कि भई इसकी और magnetic field inside है तो इस situation में आप क्या formula लगा देते हो E is equals to half B omega L क्या लोगे देखो diameter लोगे तो diameter क्या हो जाएगा 2R तो 2R का square तो इस तरीके से हम rotational EMF के बारे में देखते हैं कि different cases में rotational EMF कैसे apply किया जाता है ध्यान रखें कि अगर आप हमेशा कोई conductor है अगर वो translatory motion कर रहा है तो उसमें emotional EMF आता है लेकिन magnetic field में लेकिन अगर कोई conductor rotatory motion कर रहा है magnetic field के perpendicular अगर magnetic field ऐसे है देखो magnetic field अंदर जा रही थी और यह ऐसे ऐसे घूम रहा था magnetic field में ठीक है ऐसे ऐसे घूम रहा था तो आप क्या ले तब वहाँ पर क्या आता है आपके पास rotational EMF और उसका formula क्या होता है half B omega L square और कौन सा higher potential कौन सा lower potential you can find that using this result hopefully आपको यह lecture helpful होगा समझ मां आ गया होगा तो आप इसको जरूर revise करें इस पर वेस numerical जरूर करें thank you thank you very much आता है